नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। नामांकन के अंतिम दिन सुल्तानगंज विधानसभा से 8 प्रत्याशियों ने भरा पर्चा, समर्थकों की उमड़ी रही भीड़। विधानसभा चुनाव और चेहल्लुम को लेकर निकाला गया फ्लैग मार्च, लोगों से की गई शांतिपूर्ण माहौल में पर्व मनाने की अपील। चेक बाउंस मामले में पुलिस ने महागठबंधन उम्मीदवार से की पूछताछ, ललन यादव ने शासन प्रशासन पर उठाया सवाल। कहलगांव में जदयू और भाजपा के नेता हुए बागी, नामांकन पर्चा दाखिल कर उतरे चुनावी मैदान में। और गश्ती के दौरान सैप जवान को तेज रफ्तार ट्रक ने कुचला, मौके पर हुई मौत। अब समाचार विस्तार से। बिहार विधानसभा चुनाव में पहले चरण के तहत होने वाले चुनाव को लेकर नॉमिनेशन फाइल करने अंतिम दिन सुल्तानगंज विधानसभा क्षेत्र से कुल 8 प्रत्याशियों ने नामांकन पर्चा भरा। भागलपुर निर्वाची पदाधिकारी कार्यालय में सुल्तानगंज विधानसभा के जदयू उम्मीदवार ललित नारायण मंडल, प्लुरल्स पार्टी की किरण मिश्रा, निर्दलीय प्रत्याशी ज्योतिष कुमार, लोक समाज पार्टी के नंदकिशोर शर्मा, लोजपा से नीलम देवी, निर्दलीय उम्मीदवार Madhu Priya, People's Party of India से सरिता देवी एवं निर्दलीय प्रत्याशी अभिषेक कुमार ने नामांकन कराया। वहीं रिटर्निंग ऑफिसर सह DCLR Grijesh Kumar ने बताया कि 1 OCTOBER से शुरू नामांकन प्रक्रिया में सुल्तानगंज विधानसभा क्षेत्र से कुल 18 प्रत्याशियों ने नॉमिनेशन कराया है। इधर नॉमिनेशन पर्चा दाखिल करने के बाद प्रत्याशियों के समर्थकों ने निर्वाची पदाधिकारी कार्यालय के बाहर अपने नेता का माला पहनाकर स्वागत किया। इस दौरान नॉमिनेशन कराने आए उम्मीदवारों ने भी अपने अपने अंदाज में क्षेत्र में विकास कार्य को गति देने की बात कही। साथ ही दावा किया कि बिहार विधानसभा चुनाव में उनकी जीत पक्की है। बहरहाल चुनावी गलियारे में यह भी चर्चा जोरों पर है कि इस बार सुल्तानगंज विधानसभा में महागठबंधन के प्रत्याशी ललन कुमार यादव और जदयू के उम्मीदवार ललित नारायण मंडल के बीच कांटे की टक्कर होगी। वहीं जदयू के टिकट पर चुनावी मैदान में उतरे मुरारका कॉलेज सुल्तानगंज में भौतिक विज्ञान के प्रोफेसर ललित नारायण मंडल से नामांकन पर्चा दाखिल करने के बाद बात की हमारे संवाददाता सैयद इनामुद्दीन ने।
सुल्तानगंज विधानसभा क्षेत्र का नामांकन का आज अंतिम दिन है और प्रत्याशियों में काफी उत्साह देखा जा रहा है। कई प्रत्याशी आज नामांकन कराने भागलपुर पहुंचे। इसी में एक है जदयू के उम्मीदवार प्रोफेसर ललित नारायण जी आज हमारे साथ मौजूद है, बातचीत करेंगे। सर बताइए, शिक्षा के क्षेत्र से आप राजनीति में आए, क्या उद्देश्य है?
देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ, क्या शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए लोग राजनीति में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? जब तक पढ़े लिखे लोग, ईमानदार लोग, प्रबुद्ध लोग राजनीति में नहीं आएंगे तो राजनीति से जो अशुद्धियां आ गई है वह दूर नहीं होगी। इसलिए मैं आज से नहीं, 25 साल पहले ही नीतीश कुमार के नेतृत्व में राजनीति में प्रवेश किया हूं और उनके आदर्शों को जो उन्होंने ईमानदारी पूर्वक बिहार में विकास की बात की है, और मैं चूंकि एनडीए का उम्मीदवार हूं, भाजपा के बड़े बड़े दिग्गज नेता का आशीर्वाद मुझे है, उन लोगों ने जो देश को आगे बढ़ाने का काम किया है और बिहार में भी एनडीए ने जो बिहार को आगे बढ़ाने का काम किया, इसको जन जन तक पहुंचाने का कौन काम करेगा?
चुनाव में क्या लगता है, जनता कैसे देखेगी आपको वहाँ पे?
देखिए, चुनाव में मैं जिस गांव में जाता हूं उस गांव में हमको कम से कम 10 विद्यार्थी मिलता है, कम से कम जिसको हमने पढ़ाया है, कम से कम 10 विद्यार्थी मिलता है हमको। और मैंने आज तक किसी का बुरा नहीं किया है, ना मुझसे किसी कोई लड़ाई है, ना किसी से मुझे बैर है, इसीलिए मुझे जनता का पूरा सहयोग मिल रहा है।
किससे टक्कर होगी आपकी, किससे टक्कर होगी सर वहाँ पे?
देख,
टक्कर किससे होगी वहाँ?
टक्कर तुमको दिखता नहीं है, जिसके पीठ पर एनडीए का आशीर्वाद, जिसके पीठ पर एनडीए का आशीर्वाद हो, जिसके पीठ पर ललन बाबू का आशीर्वाद हो, आरसीपी सर का आशीर्वाद हो, नीतीश कुमार का आशीर्वाद हो, सुशील मोदी का आशीर्वाद हो और नरेंद्र मोदी की कृपा हो, उसका टक्कर किससे होगा?
अंतिम सवाल आपसे होगा, चुनाव जीतने के बाद क्या करेंगे क्षेत्र में, पहली प्राथमिकता क्या होगी?
पहली प्राथमिकता होगी कि नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी का जो आदर्श है उसको हम धरती पर जो उतरा है उसको और अच्छी तरह से सुल्तानगंज में उतारेंगे और सुल्तानगंज के विकास के लिए जितना संभव होगा हम संघर्ष करेंगे, यही हमारा उद्देश्य होगा।
तो ये थे जदयू के प्रत्याशी प्रोफेसर ललित कुमार, जिन्होंने कहा कि जो जब चुनाव में यह विजय हो गए तो जो क्षेत्र का विकास है उसे वे पूरी तरह जमीनी स्तर पर काम करेंगे। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, SILK TV, Bhagalpur.
Bihar विधानसभा चुनाव और चेहल्लुम को लेकर गुरुवार को भागलपुर के ततारपुर थाना से फ्लैग मार्च निकाला गया। चेहल्लुम एवं चुनाव को देखते हुए वरीय पुलिस अधीक्षक आशीष भारती के निर्देश पर ततारपुर पुलिस और अर्धसैनिक बल के जवानों ने विभिन्न चौक चौराहों पर भ्रमण किया। इस दौरान ततारपुर चौक, कोतवाली और परबत्ती होते हुए काफी संख्या में पुलिस ने पैदल मार्च किया और क्षेत्र में अशांति फैलाने वालों पर कार्रवाई के संकेत दिए। हम आपको बता दें कि जिले के 200 से ज्यादा स्थानों पर प्रशासन की ओर से पर्व को लेकर पुलिस और मजिस्ट्रेट की तैनाती की गई है। साथ ही थानेदार को अपने अपने इलाके में लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखने की कमान सौंपी गई है। भागलपुर सुल्तानगंज विधानसभा से महागठबंधन के प्रत्याशी ललन कुमार यादव की मुश्किलें कभी भी बढ़ सकती है।
दरअसल पटना के रहने वाले ललन कुमार पर आधा दर्जन से अधिक केस लंबित है और इसी में एक तस्वीर आज भागलपुर निर्वाची पदाधिकारी कार्यालय परिसर में देखने को मिली। विधानसभा चुनाव के लिए सुल्तानगंज के कांग्रेस प्रत्याशी ललन यादव से पुलिस ने चेक बाउंस से जुड़े एक पुराने मामले में गुरुवार को पूछताछ की। ललन यादव ने इसके बाद शासन प्रशासन पर जमकर हमला बोला और इसे लोकतंत्र की हत्या बताया। ललन यादव ने एक दिन पहले DCLR के ऑफिस में नामांकन का पर्चा भरा था, लेकिन उसमें कुछ त्रुटि रह जाने पर वह गुरुवार को वकील और कुछ समर्थकों के साथ फिर DCLR के ऑफिस पहुंचे थे। इसी दौरान पुलिस ने उन्हें रोक लिया और चेक बाउंस के मामले में पूछताछ करने लगी। कैंपस में मौजूद सभी लोगों का ध्यान उधर ही लगा रहा। वहीं पूछताछ के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। ललन यादव ने बताया कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें आरोप मुक्त कर दिया है। इस दौरान ललन यादव ने पुलिस को नेट पर उपलब्ध कोर्ट की कॉपी भी दिखाई, लेकिन पुलिस नहीं मान रही थी। वहीं ललन यादव द्वारा पुलिस के वरीय अधिकारियों को कोर्ट की कॉपी दिखाए जाने के बाद उन्हें छोड़ दिया गया। ललन यादव ने आरोप लगाया कि शासन प्रशासन के लोग जानबूझकर विरोधी दल के साथ ऐसा करते हैं।
138 NI act का एक हम पर मुकदमा था और इसको माननीय सुप्रीम कोर्ट ने, कपिल सिब्बल सीनियर एडवोकेट थे, उन्होंने बेल ग्रांट किया था आज से 6 महीने 8 महीने पहले, और वो ऑर्डर पूरा सर्कुलेट है पूरे देश के और सुप्रीम कोर्ट के वेबसाइट है। ये मैं जानना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि भागलपुर जिला प्रशासन बड़ा है या माननीय सुप्रीम कोर्ट बड़ा है। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आदेश के आलोक में वो बेल हुआ था।
बिहार विधानसभा चुनाव के पहले चरण में 28 OCTOBER को चुनाव होना है, जिसको लेकर एनडीए और महागठबंधन के साथ कई दलों और निर्दलीय प्रत्याशियों ने भी पर्चा दाखिल किया है। वहीं बात अगर कहलगांव विधानसभा सीट की करें तो यहां से महागठबंधन के प्रत्याशी और निवर्तमान विधायक सदानंद सिंह के पुत्र शुभानंद मुकेश ने पर्चा भरा, जबकि एनडीए की ओर से भाजपा के पवन यादव ने बुधवार को नामांकन कराया था। ऐसा माना जा रहा है कि कहलगांव में सीधा मुकाबला कांग्रेस और भाजपा के बीच होगा, लेकिन गुरुवार को भागलपुर सांसद अजय मंडल के भाई अनुज कुमार मंडल ने एनसीपी और भाजपा कार्य समिति सदस्य सह पूर्व जिलाध्यक्ष भाजपा महिला प्रकोष्ठ लीना सिन्हा ने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में नॉमिनेशन किया है। अब एक और जहां भाजपा जदयू का गठबंधन है, वहीं अनुज कुमार मंडल और भाजपा खेमे से लीना सिन्हा के चुनावी मैदान में आने से एनडीए और भाजपा की मुश्किलें कहलगांव में बढ़ती नजर आ रही है। इसके साथ ही गठबंधन में एक बार फिर से भीतरघात की बात सामने आ रही है। बड़ी बात यह है कि वरिष्ठ कांग्रेसी और कहलगांव से 9 बार विधायक रह चुके सदानंद सिंह की क्षेत्र में पूर्व से ही मजबूत पकड़ रही है। हालांकि उन पर विकास कार्य को लेकर कई बार सवाल भी उठते रहे हैं। वहीं भाजपा प्रत्याशी पवन यादव की भी क्षेत्र में सभी वर्गों के बीच अच्छी पकड़ है, लेकिन दोनों दल के नेताओं के चुनावी मैदान में उतरने से भाजपा और एनडीए की मुश्किलें बढ़ने की संभावना दिखाई दे रही है।
एक और जहां भाजपा के बड़े नेता नीतीश कुमार को एनडीए का नेता मानकर बार बार मुख्यमंत्री बनाने की बात दोहरा रहे हैं, वहीं गठबंधन के नेताओं द्वारा बगावती तेवर अपनाने से साजिश की बू आ रही है।
हम भी जिस पार्टी से जुड़े हैं हम उससे गद्दारी नहीं कर सकते हैं, इसलिए गठबंधन के साथ वह भी गलती नहीं करेंगे, इसलिए वह मेरे लिए काम नहीं करेंगे। लोगों का हाव भाव यानी कि लोगों का जो चाहत है वो तो मैंने 15 वर्ष में हल्का फुल्का जहाँ है उस औकात के हिसाब से मैंने उनके साथ किया है।
भागलपुर में सड़क हादसों का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा। बुधवार की देर रात कहलगांव के शिवनारायणपुर थाना क्षेत्र संथाली टोला के समीप मुख्य मार्ग पर गश्ती कर रहे एक सैप के जवान को तेज रफ्तार ट्रक ने कुचल दिया, जिससे सैप जवान की मौके पर ही मौत हो गई। मृतक सैप जवान इंद्रकांत मिश्रा शिवनारायणपुर थाना में कार्यरत था और रोज की तरह बुधवार को भी रात्रि गश्ती कर रहा था। इसी दौरान तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में आने से उसकी मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही शिवनारायणपुर थानाध्यक्ष राजकुमार प्रसाद दलबल के साथ मौके पर पहुंचे और ट्रक को जब्त कर लिया, जबकि जवान के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भागलपुर मेडिकल कॉलेज भेज दिया। पुलिस ने बताया कि मृतक जवान इंद्रकांत मिश्रा मुजफ्फरपुर के कटरा थाना क्षेत्र यजुबार गांव के बलिराम मिश्रा का पुत्र था और 3 माह पूर्व ही उसकी पोस्टिंग शिवनारायणपुर थाना में हुई थी। कटिहार बरौनी रेलखंड के नवगछिया रेलवे बिजली ग्रिड के समीप दो अज्ञात शव अर्धनंग अवस्था में बरामद हुआ है। स्थानीय ग्रामीणों ने अज्ञात शव को देखे जाने की सूचना नवगछिया थाना और जीआरपी पुलिस को दी, जिसके बाद पहले तो दोनों थानों के बीच काफी देर तक सीमा विवाद पर बहस हुई, जिस कारण शव ग्रिड के समीप ही पड़ा रहा। लेकिन बाद में मामले को सुलझाते हुए नवगछिया एसडीपीओ दिलीप कुमार के निर्देश पर सबको जीआरपी पुलिस ने अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए नवगछिया अनुमंडल अस्पताल भेज दिया। अब तक शव की पहचान नहीं हो पाई है और पुलिस घटना की छानबीन में जुट गई है। बता दें कि एक ही दिन में यह दूसरी घटना है जहां नवगछिया पुलिस और जीआरपी के बीच सीमा विवाद के कारण घटनास्थल पर शव घंटों पड़ा रहा। ऐसे में जहां कम्युनिटी पुलिसिंग और जन सेवा का दावा पुलिस के द्वारा किया जाता है, वहीं महज सीमा विवाद के कारण बरती गई लापरवाही से इस दावे की पोल खुल जाती है।
नहीं, प्रथम दृष्टया तो हम लोग डूबने से ही मौत लग रहा है। दोनों के शरीर पर कोई कपड़ा नहीं है और शरीर पर कोई भी जख्म का निशान नहीं है, तो हमको लगता है कि ये नहाने वहाने के क्रम में डूब गए होंगे, लेकिन फिर भी पोस्टमार्टम में हर बिंदु पर जांच के लिए हम लोग आवेदन देंगे।
वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सीपी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलंब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
मतदाता की कोई भी बात
1950 1950,
चाहे शिकायत या सुझाव,
1950 1950,
चुनाव के पहले चुनाव के बाद
1950 1950।
मतदाता सूची में नाम जोड़े के प्रक्रिया, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, बूथ के जानकारी, वोटर कार्ड कैसे बनी, ऐसा सारा सवाल के जवाब मिली 1950 पर। ये चुनाव बस एगो नंबर याद राखी, भारत निर्वाचन आयोग के टोल फ्री मतदाता हेल्पलाइन नंबर 1950।
अब कोनो मतदाता बिहार के कोनो कोना से कार्यालय अवधि में 1950 पर कॉल कर सकता। 1950 से अब मतदाता जानी अपन हक के जानकारी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी बिहार द्वारा जनहित में जारी।
मन की उदासी, नस, सिर दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, सेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रग्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हेतु संपर्क करें भागलपुर स्थित आनंद क्लिनिक, जो consultant neuropsychiatrist, sexologist, de addiction therapist के मशहूर डॉक्टर ऋषि आनंद की देखरेख में किया जाता है। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इस अस्पताल में EEG, ECT एवं MBT के साथ साथ मरीजों के भर्ती हेतु 24 घंटे AC, non AC, general एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाएं उपलब्ध है। आनंद क्लिनिक, लाजपत पार्क, घंटाघर के उत्तर, मोक्षदा स्कूल के समीप, मशाकचक, भागलपुर, बिहार।
ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। हमेशा से आपराधिक गतिविधियों के लिए सुर्खियों में रहने वाले पुलिस जिला नवगछिया में अपराधी बेखौफ होकर आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं, लेकिन नवगछिया पुलिस अपराधियों पर नकेल कसने में असहाय दिखाई दे रही है। नवगछिया के रंगरा रेलवे ट्रैक के समीप गुरुवार को एक किशोर का शव बरामद हुआ है। शव की पहचान भवानीपुर गांव निवासी फोटो पंडित के 16 वर्षीय पुत्र सन्नी कुमार के रूप में हुई है। सन्नी भवानीपुर मध्य विद्यालय में 7वीं कक्षा का छात्र था। गुरुवार को ग्रामीणों ने रेलवे ट्रैक के समीप सन्नी का शव देखा, जिसके बाद इसकी सूचना मृतक के घर वालों को दी गई। वहीं सूचना मिलते ही परिजन मौके पर पहुंचे और शव को लेकर अपने घर भवानीपुर चले गए। इधर ग्रामीणों द्वारा शव मिलने की जानकारी मिलते ही जीआरपी थाना पुलिस और रंगरा थाना पुलिस मौके पर पहुंची, लेकिन क्षेत्राधिकार को लेकर पुलिस आपस में उलझ गए, जिसके बाद एसडीपीओ दिलीप कुमार की पहल पर जीआरपी थाना में मामला दर्ज कराया गया। वहीं घटना के बाद से ग्रामीणों में काफी आक्रोश देखा जा रहा है, जबकि मृतक के परिजनों ने गांव के ही मीना देवी और बट्टन शाह के साथ उसके पुत्र बजरंगी पर हत्या का आरोप लगाया है। वहीं मृतक के चाचा मिथुन कुमार और सोनू पंडित ने कहा कि मंगलवार को सन्नी और बजरंगी के बीच कुछ झड़प हुई थी, जिसके बाद मीना देवी ने सन्नी को जान से मारने की धमकी दी थी, लेकिन बच्चों के बीच का झगड़ा समझकर इसे तुल नहीं दिया गया। मीना देवी ने अपने पति और पुत्र के साथ सन्नी की हत्या कर दी। घटना के बाद से मां आशा देवी, बहन पूजा कुमारी और भाई गुड्डू काफी सदमे में हैं और प्रशासन से न्याय की गुहार लगा रहे हैं। इधर घटना को लेकर थानाध्यक्ष शत्रुघ्न ने कहा कि शव के सिर और चेहरे पर गंभीर जख्म के निशान हैं, जबकि एक हाथ भी टूटा हुआ है। साथ ही कहा कि घटना की छानबीन जारी है और पुलिस तीनों अपराधियों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है।
बच्चा लोग आपस में लड़ाई किया, ठीक ना।
हम्म।
बच्चा लोग लड़ाई किया तो मतलब इसका माँ के बच्चा को मारा पीटा कचहरी में। उसके बाद जो है मतलब इसकी मम्मी आके घर पे आके धमकी दिया कि इसको मार देंगे हम,
किसको मार देंगे?
सन्नी को। हाँ, इसके चाचा को आके बोला कि बचा लो बच्चा के, नहीं तो मारी देबो, मारी के बेगी देबो। उसकी माँ, नाम नहीं जानते हैं सर।
क्या नाम है?
केकरो उसके पति का नाम है बट्टन शाह, उसकी पत्नी मीना देवी, जो भी नाम है, वो आके धमकी दिया कि हम मार देंगे इसको, अपने बच्चा को संभालिए नहीं तो।
हाँ। हम्म। क्या बोलिए? हम्म।
हाँ, और उसके बाद जो है सुबह मतलब हम लोग जब निकले बाहर तो वहाँ पे ये घटना देखे कि मरल था।
कहाँ पे बॉडी था?
ये था थाना चौक के मतलब वो बगल पावर ग्रिड के पास में।
भागलपुर खलीफाबाग चौक के समीप गुरुवार को एमबी शूज शॉप का उद्घाटन हुआ। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रोड स्थित बिग शॉप के सामने जूते चप्पल की दुकान का शुभारंभ एमबी शूज के प्रोपराइटर शब्बीर कासिम की मां साबरा, मोहम्मद काशिम, डॉबी, शमशेर समेत कई अतिथियों ने संयुक्त रूप से फीता काटकर किया।
वहीं प्रबंधक ने बताया कि दुर्गा पूजा के अवसर पर हमारे यहां ग्राहकों को सभी प्रकार के जूते चप्पल की खरीदारी पर काफी छूट दी जा रही है। शब्बीर कासिम एवं दानिश ने बताया कि एमबी शूज में महिला, पुरुष एवं बच्चों के लिए सभी प्रकार के ब्रांडेड और आकर्षक कलेक्शन को रखा गया है। साथ ही कहा कि भागलपुर में एमबी शूज का यह दूसरा स्टोर है, जहां लोग एक ही छत के नीचे अपने परिवार के लिए बजट के अनुसार खरीदारी कर सकते हैं। प्रोपराइटर ने बताया कि हमारे यहाँ Campus, Woodland, Red Chief, Adidas, Lee Cooper, Liberty, Nike समेत और भी कई प्रकार के शूज एवं स्लीपर उपलब्ध हैं। मौके पर राजीव, राहुल, संजीव, सुमन समेत शहर के कई दुकानदार मौजूद थे।
यहाँ पर दुर्गा पूजे के अवसर पर लाया गया, जो भारी डिस्काउंट के साथ दिया जा रहा है। जैसे मेरे पास बहुत सारी कंपनी यहाँ पर अवेलेबल है, जैसे Campus, Sparx, Sleeper, Woodland, Red Chief, सारी कंपनी अवेलेबल है।
भागलपुर जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज परिसर में गुरुवार को न्यूनतम मजदूरी देने एवं पीएफ की सुविधा समेत विभिन्न मांगों को लेकर सिक्योरिटी गार्ड ने कॉलेज प्रबंधन के समक्ष हंगामा किया। बुधवार को मेडिकल कॉलेज के गर्ल्स हॉस्टल में गार्ड सिंटू की हुई हत्या पर भी सभी गार्डों ने विरोध जताया और सभी गार्ड के सुरक्षा की गारंटी देने के साथ I card उपलब्ध कराने की मांग की। गार्ड दुर्गा झा ने कहा कि गार्ड इतनी कम सैलरी में ड्यूटी करते हैं और एजेंसी एवं विभाग की ओर से कोई सुविधा मुहैया नहीं कराई जाती है, जिससे उनके समक्ष आर्थिक परेशानी के साथ साथ कई तरह की समस्याएं उत्पन्न हो गई हैं। वहीं गार्ड सुनील कुमार राय ने कहा कि काफी दिनों से सुरक्षा ड्यूटी में तैनात हैं, लेकिन न तो न्यूनतम मजदूरी मिलती है और न ही किसी प्रकार की सुविधा। साथ ही कहा कि अन्य सुरक्षा गार्डों की तरह उन्हें भी सुरक्षा के साथ आवश्यक सुविधा मुहैया कराई जाए। हालांकि काफी प्रयास के बावजूद कॉलेज प्रबंधन की ओर से किसी ने भी गार्डों को आश्वासन तक नहीं दिया। मौके पर काफी संख्या में सिक्योरिटी गार्ड मौजूद थे।
एजेंसी के द्वारा ऐसा निर्देश है कि रात्रि के ड्यूटी में जो भी गार्ड लगते हैं वो 2 गार्ड लगते हैं और वो सिंगल गार्ड हर जगह लगाया जा रहा है, सिंगल गार्ड लगाया जा रहा है। कहने पर कम से हटा दिया जाएगा, बकवास मत करो, ये करो, वो करो, गाली करो। कोई भी जो सुपरवाइजर, हम लोग ये चाहते हैं हम लोग का जो उचित मजदूरी है गार्डों का, जो न्यूनतम मजदूरी बिहार सरकार ने तय करी है वो मिले और हम लोग का पीएफ कटे, ES कटे, ESI कटे और हम लोग को I card issue हो।
हम मांग ये है कि हम 9 साल से सर ड्यूटी कर रहे हैं गार्ड का, और जा कर के इन्हीं सुपरवाइजर हमको रखे हैं। अब 3500 रुपया से हम लोग गार्ड का करते करते आज हम लोग को 200 से 6000 मजदूरी मिल रहा है। अब मेरा ये उमेश सिंह भाई सुपरवाइजर और शेखर साहब है मेरा, वो जो पैसा देने के लिए आते हैं, हम उनको भी बोले कि मैं 200 रुपया अभी मिल रहा है, मेरा 6000 में 200 रुपया सर हम लोग का मजदूरी होता है। आज मेरा गार्ड परसों जो है कि मर दिया वहाँ 3 नंबर हॉस्टल में नाइट ड्यूटी में। हम लोग ड्यूटी करके किसी का भी उनका जान चला जाएगा, कल किसी भी गार्ड का फिर चला जाएगा।
भागलपुर में गुरुवार को State Bank of India main branch के कर्मचारियों के द्वारा जॉय ऑफ लिविंग वीक मनाया गया। वहीं कार्यक्रम का शुभारंभ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चीफ मैनेजर प्रशांत प्रभाकर ने किया। वहीं कार्यक्रम को लेकर क्षेत्रीय प्रबंधक प्रदीप कुमार विमल ने कहा कि 2 OCTOBER से लेकर 8 OCTOBER तक जॉय ऑफ लिविंग वीक पूरे भारत में मनाया जा रहा है, जिसके तहत कोविड-19 से पीड़ित सभी छोटे व्यवसायी व गरीब लोगों के बीच कपड़ों व बच्चों के खाने पीने के सामग्री सहित अन्य जरूरत की चीजें मुहैया कराई जा रही है। प्रदीप कुमार ने यह भी कहा कि SBI के कर्मचारी सहित लायंस क्लब ऑफ भागलपुर ने भी इस कार्यक्रम में काफी सहयोग किया है। हालांकि इस कार्यक्रम के दौरान लोगों का काफी जामवाड़ा दिखा। इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का मजाक उड़ता दिखाई दिया।
ये जॉय ऑफ गिविंग वीक जो है पूरे भारतवर्ष में हर एक साल 2 OCTOBER से 8 OCTOBER तक मनाया जाता है, जहाँ पे नीडीज को हम लोग बुक्स, नए या पुराने कपड़े, यूजेबल जो भी पुराने में भी उनके ज़रूरत के अन्य सामान, खाद्य सामग्री, ये सब हम लोग वितरित करते हैं।
भागलपुर भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में भारतीय जनता युवा मोर्चा भागलपुर जिला अध्यक्ष अजीत गुप्ता की अध्यक्षता में जिला कार्य समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक की शुरुआत वंदे मातरम के साथ की गई। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष दुर्गेश सिंह एवं प्रदेश उपाध्यक्ष भारतेंदु मिश्रा मुख्य अतिथि के रूप में थे, जिनका स्वागत युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने माला पहनाकर एवं अंग वस्त्र देकर किया। बैठक में प्रदेश अध्यक्ष दुर्गेश सिंह ने अपने संबोधन में कहा कि राज्य में बनने वाली सरकार में अहम भूमिका निभाने का कार्य करें। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के झंडा का मजबूत डंडा बनने का काम युवा मोर्चा के कार्यकर्ता ही करते हैं। बैठक को वरिष्ठ नेता हरिवंश मणि सिंह, पूर्व जिला अध्यक्ष नभय चौधरी, प्रदेश कार्य समिति सदस्य प्रीति शेखर, जिला उपाध्यक्ष दिलीप निराला, जिला महामंत्री देवव्रत घोष, भाजयुमो प्रदेश उपाध्यक्ष भारतेंदु मिश्रा ने बैठक में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया, जबकि मंच संचालन महामंत्री कुंदन कुमार ने किया। बैठक में जिला अध्यक्ष रोशन सिंह, अभय कुमार घोष, सोनू, रूबी दास समेत दर्जनों कार्यकर्ता उपस्थित थे। अब अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। नामांकन के अंतिम दिन सुल्तानगंज विधानसभा से 8 प्रत्याशियों ने भरा पर्चा, समर्थकों की उमड़ी रही भीड़। विधानसभा चुनाव और चेहल्लुम को लेकर निकाला गया फ्लैग मार्च, लोगों से की गई शांतिपूर्ण माहौल में पर्व मनाने की अपील। चेक बाउंस मामले में पुलिस ने महागठबंधन उम्मीदवार से की पूछताछ, ललन यादव ने शासन प्रशासन पर उठाया सवाल। कहलगांव में जदयू और भाजपा के नेता हुए बागी, नामांकन पर्चा दाखिल कर उतरे चुनावी मैदान में। और गश्ती के दौरान सैप जवान को तेज रफ्तार ट्रक ने कुचला, मौके पर हुई मौत। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।